Assalamalikum everyone, Kisy hain aap sab log। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही डिलीशियस hunzai kabab की रेसिपी। बहुत आसान है इसको बनाना, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में यूज़ होते हैं और मैं आपको इसका स्टोर करने का तरीका भी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो आप इसको जब चाहें इसको आप शाम की आ, शाम में स्नैक्स के तौर पे या फिर रमज़ान आ रहे हैं तो आप उसमें भी इसको बना सकते हैं। यहाँ मैंने लिया है 600 ग्राम्स चिकन का कीमा। इसको मैंने बहुत अच्छे से ड्रेन कर लिया, जितना कम पानी होगा कीमे में उतने बेहतर कबाब बनेंगे। प्याज ली है मैंने यहाँ पे एक मीडियम साइज़ की, इसको बारीक चॉप किया और इसको भी निचोड़ लिया था ताकि इसमें भी कोई पानी बाकी ना रहे। अब इसमें डाला है मैंने एक चम्मच हरी मिर्च का पेस्ट, ये तकरीबन सात से आठ हरी मिर्च का पेस्ट बन जाएगा। और डाला है साथ में मैंने एक टेबलस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट। याद रहे कि चीज़ों में पानी जितना कम होगा उतना ही हमें कम ब्रेड क्रम्स डालने पड़ेंगे। नमक डाल दिया है मैंने वन टीस्पून, वन टीस्पून डाला है मैंने इसमें ज़ीरा पाउडर। साथ में डाल रही हूँ मैं इसमें आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर और आधा चम्मच मैंने इसमें डाली है दखनी मिर्च, सफ़ेद मिर्च जिसे कहते हैं, और आधा चम्मच काली मिर्च। अगर सफ़ेद मिर्च नहीं है तो आप एक टीस्पून काली मिर्च कर दीजिए। और एक टेबलस्पून भर के मैंने इसमें देसी घी डाला है, आप चाहें तो इसमें बटर भी यूज़ कर सकते हैं। तो बस इन सब चीज़ों को हमने बहुत अच्छे से कीमे में अच्छे से मिला लेना है। अब जब मसाले अच्छे से मिक्स हो गए तो इसमें डाल दिया दो टेबलस्पून के करीब हरा धनिया और एक टेबलस्पून मैंने इसमें डाला है पुदीना। इन दोनों चीज़ों को भी हम चिकन के कीमे के साथ बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब इसमें हम देंगे कोयले की धुनी। तो अगर आपके पास कोयला है तो आप ये स्टेप ज़रूर कीजिएगा, इससे कबाबों का फ्लेवर और खुशबू बहुत अच्छी हो जाती है। चिकन को कोयले के साथ मैं बस थर्टी मिनट्स के लिए मैरिनेट कर रही हूँ, उसके बाद हम सीधे इसके कबाब बनाएंगे। आप चाहें तो इसको एक घंटे तक भी मैरिनेट कर सकते हैं। ये आधा घंटा हो गया है तो अब जो है ये कोयला निकाल देंगे और चिकन के अंदर जितना पानी है उसके हिसाब से हम इसके अंदर ब्रेड क्रम्स मिलाएंगे, क्योंकि प्याज थोड़ा सा नमक के और कीमे के साथ मिलने के बाद थोड़ा सा पानी छोड़ती है, तो कबाब अच्छे से सेट होके बने तो इसमें हम ब्रेड क्रम्स डालेंगे। तो ये मैंने आधा कप लिए हैं, मैं सब एक साथ नहीं डालूंगी, थोड़े थोड़े ज़रूरत के हिसाब से डालूंगी। तो आपके कीमे के पानी पे भी डिपेंड करता है कि उसमें कितना ब्रेड क्रम्स डलते हैं। मैंने यहाँ बस वन फोर्थ कप ब्रेड क्रम्स ही यूज़ करे हैं और मुझे मिक्सचर सही गाढ़ा लग रहा है। तो आप भी अपनी चिकन की पानी के ऊपर चिकन में जितना सॉफ्टनेस है उसके हिसाब से ब्रेड क्रम्स एक से दो टेबलस्पून कम बढ़ती यूज़ कर सकते हैं। तो चलें कबाब बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने थोड़ा सा तेल लिया है, इसको जो है हम हाथों पे हाथों को ग्रीस कर लेंगे इससे। और ये जो मैंने स्टिक ली है इसको भी हल्का सा तेल लगा लिया है। आप चाहें तो इसको आप प्लास्टिक की स्ट्रॉ की हेल्प से या पेंसिल की हेल्प से ही बना सकते हैं। और जितना बड़ा आपने कबाब चाहिए उतना बड़ा आप चिकन का गोश्त लीजिए और इसको जो है स्टिक पे आराम से लगाइए और इस तरीके से जैसे मैं शो कर रही हूँ उंगलियों का इम्प्रेशन इस पर निशान डाल दीजिए और बहुत हल्के से इसको स्लाइड कीजिए। कबाब बहुत आराम से आपका स्टिक पे से बाहर आ जाएगा। और ये इसी तरीके से बस मैं सारे कबाब बना लूँगी।
और बिना किसी चीज़ के भी हाथों की मदद से भी ये कबाब आराम से बन जाएंगे। बस हाथों में इसको रोल कीजिए, इसे लंबा कीजिए और अंगूठे की मदद से जो है इस पर इंप्रेशन दे दीजिए, ये परफेक्टली कबाब बन के तैयार हो जाएंगे। तो ये सारे कबाब मैंने बना लिए। अब मैं आपको बताती हूँ अगर आपको इसको स्टोर करना है तो आप इसको कैसे स्टोर कर सकते हैं। कबाबों को हमने हल्का सा स्टीम करना है या फिर कहना चाहिए कि एक से दो मिनट इसको कुक करना है। तो पैन में मैंने बस वन टीस्पून तेल डाला है। इसके ऊपर उतने कबाब जितने आपने फ्रीज़ करने हैं वो आप रखिए, इसको एडजस्ट कीजिए। एक साइड से हमने सिर्फ एक मिनट के लिए ही कुक करना है, हमें कोई इस पर कलर लेकर नहीं आना है। बस मीडियम फ्लेम पे एक मिनट के लिए एक साइड पे कुक करें और एक मिनट के लिए दूसरे साइड पे कुक करें। और बस इसको निकाल के थोड़ा ठंडा होने दें और फिर आप चाहें तो एक ज़िपलॉक बैग में या फिर किसी कंटेनर में इसको आप आराम से फ्रीज़ कीजिए। एक से डेढ़ महीना आप इसको आराम से फ्रीज़ करके यूज़ कर सकते हैं। और जब भी आपको इसको fry करना हो तो फ्रीज़र से निकालें और सीधे तवे पे फ्राइंग पैन में इसको fry कर लीजिए। इसको डिफ्रॉस्ट करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। तो आधे मैंने फ्रीज़ कर दिए, आधे fry कर लेते हैं। तो इसको हल्का सा शैलो fry करेंगे। तो मीडियम फ्लेम पे कबाबों को रखेंगे और तीन से चार मिनट एक साइड पे कुक करेंगे, फिर इनको पलट देंगे। और जितना आपको खूबसूरत से इसका रंग चाहिए उतना आप इसको fry कर लीजिए। चिकन के कबाब हैं तो इनको वो कम्प्लीटली कुक होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, सात से आठ मिनट लगेंगे टोटल टाइम में। तो हर दो से तीन मिनट बाद इनका आप साइड चेंज करते रहें और ये खूबसूरत से कबाब बन के तैयार हो जाएंगे। तो ये देखिए जितना ये देखने में मज़ेदार लग रहे हैं ना, खाने में भी ये बहुत मज़े के बने थे। आसान सी रेसिपी है, बहुत कम इंग्रेडिएंट्स में चाहिए, बहुत ज़्यादा मैरिनेशन भी नहीं करने की ज़रूरत है, फिर भी ये बहुत ही फिंगर लिकिंग कबाब बन के तैयार होते हैं। इनको आप स्नैक्स के तौर पे मेहमानों के आगे या फिर इफ्तार में आप इसे बनाइए, आसान है, झटपट बन जाएंगे। और रायते और चटनी के साथ तो इसके क्या ही मज़े थे। तो अगर आपको वीडियो रेसिपी पसंद आई है तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा, फैमिली फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं एक और मज़ेदार सी नेक्स्ट वीडियो में। टिल then बनाते रहिए zaika mazedaar।